बिस्मिल्लाहिरामाल रहीम, असलाम लेक्म स्टूलेंस, सेकेंड एर आपके बैलो जी के चप्टर नमबर 17 का लेक्चर नमबर 4 है और आपका टापिक चल रहा है ब्रेन का और ब्रेन का जो हिस्सा है 4 ब्रेन वो चल रहा है आपका टापिक, ठीक हो गिया, 4 ब्रेन चल रहा है और 4 brain के 3 हिसे होते हैं कितने हिसे होते हैं मैटा 3 हिसे होते हैं एक थेलमस होता है ठीक हो गया और एक limbic system होता है और एक cerebram होता है ठीक हो गया थेलमस हमने पाड़ लिया था तो आज हम limbic system भी पढ़ेंगे और cerebrum भी पढ़ेंगे तो four brain topic चल रहा है आपका और four brain में आज हम start करते हैं limbic system बाद में cerebrum first of all the limbic system the limbic system is located in an arc between the thalamus and the cerebrum सबसे परे यह diagram देख लें मैटा यह उपर वाला cerebrum है यह उपर है यह सारा क्या है cerebrum है यानि के cerebrum मौजूद है ठीक हो गया और यह वाला जो red है ये The Ellemus है red क्या है Thelemus है उपर कौँ मौजूद है cerebrum मौजूद है और उस के दर्मिआन में thelemus or cerebrum के दर्मियान में arc की तरह किस की तरह आर्क की तरह इस तरह ठीक हो गिया इसको बोलते है आर्क इस की तरह मौझूद है लिम्बिक सिस्टम इसकी तरह कौन मौझूद है यह सारा जो मैं आपको शो कर रहा हूँ यह सारा क्या है लिम्बिक सिस्टम है जो के आर्क की शकल में मौझूद है आर्क बोलते है इस तरह की आर्क between the thalamus and the cerebrum कि thalamus और cerebrum के दिर्मियान आर्क की शकल में कौन मौझूद है लिम्बिक सिस्टम मौझूद है अगे चलते हैं लिम्बिक सिस्टम work together to produce our most basic and primitive emotions यह जो लिम्बिक सिस्टम होता है बेटा यह हमारे क्या पैदा करता है to produce our most basic and primitive emotions जो हमारे बुनियादी और पुराने emotions होते हैं एसासात होते हैं यह वो पैदा करता है drives खाइशात पैदा करता है and behaviors और हमारे रविये पैदा करता है इनमें क्या चीज़ें शामिल है fair हमें मतलब किसी चीज़ें डर लगता है तो limbic system की जिमादारी है rage, वुसा, थर्स्ट, प्यास, hunger, भूग, tranquility, सकून, pleasure, खुशी, sexual responses यह सारे कौन कंट्रोल करता है limbic system कंट्रोल करता है portion of the limbic system is also important in the formation of the memories कि जो limbic system है इसका कुछ हिसा जो होता है वो formation of memories में भी involved है यह तो general आपको बताया गया limbic system के बारे में अब limbic system के हम components देखेंगे limbic system के हम parts देखेंगे the limbic system consists of hypothalamus limbic system hypothalamus पर मुश्टमिल होता है amygdala पर मुश्टमिल होता है amygdala hippocampus पर मुश्टमिल होता है as well as nearby region of cerebrum तो यह चार चीजें मिलकर limbic system मनाती है limbic system इन चार चीजों पर मुश्टमिल होता है hypothalamus पर amygdala पर hippocampus पर and nearby region of cerebrum और cerebrum के जो क्रीबी इलाके होते हैं जो इनके साथ होते हैं वो भी किस में शामिल है वो भी limbic system में शामिल है तो एकदा दुबारा देख लेते हैं the limbic system is located सबसे पहले location का बताया गिया limbic system is located in an arc between the thalamus and the cerebrum limbic system work together to produce our most basic and primitive emotions drives खाइशात को बोलते हैं behaviors including fear rage, thirst, hunger tranquility, player and sexual responses portion of the limbic system is also important in the formation of memories the limbic system consists of hypothalamus, amygdala, hippocampus as well as nearby region of cerebrum अब diagram से हम देख लेते हैं यह thalamus है और thalamus के नीचे कौन मौजूद है hypothalamus thalamus के नीचे कौन मौजूद है hypothalamus उसके बाद यह वाला जो हिस्सा है इसको हिपो केंपस केते हैं यह वाला जो हिस्सा है इसको हिपो केंपस केते हैं और यह वाला जो हिस्सा है इसको क्या केते हैं amygdala ठीक हो गया तो जो limbic system है यह सारा limbic system है इस limbic system में hypothalamus मौजूद है hemagdala मौझूद है और hippocampus मौझूद है hypothalamus hemagdala और hippocampus मौझूद है और cerebrum के करीब इलाके ये वाले cerebrum के जो nearby regions होते हैं वो भी किस में आ जाते हैं वो भी limbic system में आ जाते हैं तो ये सारी क्या दिखाया गिया है सारा limbic system दिखाया गिया है तो हम अब इनकी detail पढ़ते हैं सबसे पहले hypothalamus को पढ़ लेते हैं hypothalamus को पढ़ लेते हैं the hypothalamus through its hormone production and neural connections आपको पता होना चाहिए ये hypothalamus ये दो coordination करवाता है एक nervous coordination भी कराता है क्योंकि इसका nervous connection भी होता है nervous coordination ही करता है और ये chemical coordination भी करता है और chemical coordination आपको पता है किस के जरी होती है endocrine system के जरी होती है और endocrine जो system होता है बेटा वो glands पर मुश्टमिल होता है और glands में क्या बनते हैं hormones बनते हैं endocrine glands में तो ये hormones भी बनाता है hypothalamus तो आपने क्या सीखा आपने का hypothalamus through its hormone production कि hypothalamus एक तो hormone बनाता है और दूसरा क्या करता है neural connection याई कि nervous system का भी हिसा है और endocrine system का भी हिसा है लेहाज ये उन दोनों को जोड़ता है ये बड़ा important है very important ठीक है और क्या आ सकता है इसका short question आ सकता है ठीक हो गया hypothalamus through its hormone production and through its neural connection act as major coordinating center तो अगर भी आप से पूछे major major coordinating center कौन है hypothalamus है क्यों क्योंकि ये हार्मून भी बनाता है और neural connection नर्वास सिस्टम के साथ इसके connection है क्या काम क्या करता है controlling body temperature ये आपके body temperature को control करता है hunger, book को control करता है menstrual cycle जो female के अंदर सलता है उसको control करता है water balance sleep-wake cycle उठने और जागने का जो cycle है उसको भी control करता है कौन? hypothalamus एक information है इस diagram के नीचे मौजूद है हम वो कर लेते हैं information है जो इस diagram के नीचे मौजूद है उसमें लिखा हुआ है limbic system and the thalamus thalamus हमने पहले पढ़ लिया है दुबारा भी कुछ thalamus के बारे में हम सीख लेते हैं इस information में diagram के जो नीचे लिखा हुआ है limbic system के बारे में और thalamus के बारे में हमने general limbic system के बारे में देख लिया है अब detail पाढ़ने है एक-एक हिसे की जिसमें hypothalamus को हमने पढ़ लिया है so the limbic system extend through several brain region कि जो limbic system होता है ये extend करता है पहला होता है तो several brain region brain के मुख्तलिफ regions में brain के मुख्तलिफ जगों पे brain के मुख्तलिफ लाकों में ये पहला होता है it seems to be the center of the most unconscious emotional behaviors ये जो limbic system है ये बहुत सारे हमारे unconscious unconscious बोलते है गैर शाओरी जिसमें बंदे की मर्जी मनशा शामिल नहीं होती emotional behaviors को control करता है ये हमारे बहुत ज़्यादा गैर शाओरी emotional behaviors को control करता है किन को love को control करता है hattled नफरत को control करता है hunger book को control करता है sexual responses को control करता है और fair को भी control करता है और यह हमारे कौन से behaviors हैं? यह unconscious emotional behaviors हैं आगे चलते हैं अब थैलमस के बारे में थोड़ा सा कल भी मैंने आपको थैलमस के बारे में एक बात बतायती कि यह एक relay center है यह क्या है बिटा? relay center है इसका मतलब क्या है कि कोई भी मालुमात जो बाड़ी से brain के पास जाएगी वो सबसे पहले किस को cross करेगी? relay center को यहनि के थैलमस को cross करेगी मैंने का था सिवाए nose वाली information के smell वाली information के बाकी सारी information थैलमस के पास जाती है फिर थैलमस उनको brain के पास बेचता है ठीक है? तो थैलमस is a crucial relay center तो आगी है MCQs आजए कि crucial relay center कोई है? एहम relay center कोई है? एहम राबते का मरकज है राबते का मरकज कोई है? थैलमस है among the senses यह senses का एक relay center है the limbic system and the cerebral cortex किस-किस के दर्मियान? limbic system के दर्मियान और cerebral cortex के दर्मियान relay center कोई है? ये देखें थेलमस मौझूद है ये रापते कमर का जरेले सेंटर है लिम्बिक सिस्टम के दर्मियान और सेरिब्रल काल्टिक्स के दर्मियान आगे चलते हैं लिम्बिक सिस्टम का हाइपो थेलमस आपने देख लिया लिम्बिक सिस्टम का दूसरा कंपोनेंट दूसरा पार् मौझूद है नियूरान की कुलेक्शन मौझूद है जो कि कौन सी संसेशन पैदा करते हैं वेटा प्लायर खुशी को कहते हैं पनिश्मेंट सजा वगएरा एंड सक्ष्वल अरौजल वन स्टिमॉलेटड के अंदर वो नियूरान है जब उन नियूरान को स्टिमॉलेट किया तो हमारे अंदर मुख्तलिफ संसेशन पैदा होती है उन्मेंसे एक संसेशन प्लायर है एक पनिश्मेंट है और एक सक्ष्वल अरौजल है ठीक हो गया इसके लाव यह उन फीलिंग को भी कंट्रोल करता है जिनके अंदर बंदे को घुसा लगता है ठीक हो गया इसका मतलब होता है डर लगता है और रिज का मतलब उसाल अपनेगा आपका शाट को एसन क्या है नेक्स्ट लेखते हैं लिम्बिक सिस्टम का तीसरा हिसा हिपो कैमपस जब हिपो कैमपस आपने लिए प्लेज इस वाश्त वगयरा ये इसको याद करना है इसको जाए फ्लेज एक्तर and role in the formation of long term memory and thus it is required for learning ठीक हो गया जो हमारी long term memory होती है जो चीज़ें हमें काफी देर तक याद रहती है उस में किस का किरदार होता है इपो केमपस का किरदार होता है जब हम कुछी चीज़ याद कर लेते हैं तो फिर हमें learning में असानी होती है सीखने में असानी होती है तो यह long term memory को कंट्रोल करता है जिससे हमें learning में सीखने में असानी होती है अब चलते हैं वेटा सेरी बरम की तरफ जो four brain का तीसरा हिसा है और यह आपका very important long question है और यह दिमाग का भी सबसे बड़ा हिसा है सबसे अच्छा तरक्की आफ़ता हिसा है इसको कभी-कभी अकेले को भी brain बोला जाता है सो सेरी बरम हम start करने लगे हैं सेरी बरम इट इस दे लार्जेस पार्ट आफ़ता बरेन यह बरेन का सबसे बड़ा हिसा है and it is divided into two halves इसको दो halves में तक्सीम किया जाता है और हर half को सेरी बरल हैमी सफेर कहा जाता है यह जो बेटा सेरी बरम है सेरी बरम जो है इसको दो halves में तक्सीम किया जाता है एक यह half और एक यह half एक कौन सा half होता है left half होता है और एक कौन सा half होता है right half होता है और उन halves को क्या का जाता है सेरी बरल हैमी सफेर हमी का मतलब होता है हाफ, हाफ सफेर का मतलब गोल, अधा गोल ये और अधा गोल ये, तो ये दो इस सुम पर मुश्टिमिल होता है जिनको कहा जाता है Cerebral Hemisphere, एक right Cerebral Hemisphere और एक left Cerebral Hemisphere. So the Cerebrum is divided into two halves called Cerebral Hemisphere. These halves communicate with each other by means of large band of exons called Carpus Kelosum. अब ये दो जो halves हैं, ये एक दूसरे से जुड़े होते हैं. किसके जरीए? Large band of exons के जरीए. Large band of exons के जरीए जुड़े होते हैं, उन large band of exons को, ये जो मैं बना रहा हूँ, इसको कहते हैं Carpus Kelosum, ये आपका important MCQs है. कि जो दो Cerebral Hemisphere हैं, वो आपस में जुड़े होते हैं, large band of exons के जरीए, उस large band of exons का नाम है Carpus Kelosum. ठीक हो गिया, ये MCQs भी आता है, शार्ट कॉस्टन भी आता है, के Carpus Kelosum क्या है? ठीक हो गिया. The two cerebral hemisphere, the two cerebral hemisphere, ये the two halves, they communicate with each other, वो एक दूसरे के साथ communicate करते हैं by means of large band of exons, एक बड़े exon की पत्ती से, एक बड़ी exon की पत्ती से, एक बड़ी exon के band से वो क्या करते हैं? एक दूसरे के साथ communicate करते हैं. this large band of axon is called carpus callosum large band of axon is called carpus callosum अगे चलते हैं tens of billions of neurons are packed into this part इसी part के अंदर tens of billions बहुँ जादा neurons are packed into this part अगे चलते हैं the outer region are called cerebral cortex forms fold called convolutions जो इसके outer region होता है बैटा cerebral cortex का वो fold बनाता है घेरे बनाता है उनको convolutions कहते हैं क्या कहते हैं बैटा convolutions कहते हैं okay which greatly increase its surface area जिससे इसका surface area बाढ़ जाता है पहली बात cerebrum का जो outer region होता है उसको cerebral cortex कहते हैं क्या कहते हैं cerebral cortex कहते हैं और वो क्या बनाता है इस तरह बनाता है इनको बोलते हैं convolutions the outer surface of the cerebrum is called cerebral cortex and this form convolutions इससे brain का surface area बाढ़ जाता है this part receives sensory information then process it stores some memory for future use and then direct voluntary movement and it is responsible for poorly understood process that we call the thinking do cerebral cortex के काम बताए जा रहे हैं किसके काम cerebral cortex के काम the cerebral cortex cerebral cortex को वो cerebral Coronet क्या करता है fold बनाता है उन folds को convolutions का आजाता है उस confinement से फोल्ड से क्या फैदा होता है greatly increase its surface area cerebrum का surface area बढ़ जाता है बहुआ जादा अब ये जो cerebral cortex है बेटा इसका काम देख रहे हैं जो बाहर वाला अलाका है इसका काम क्या होता है cerebral cortex का this part receive sensory information ये इसा sensory मालूमात को वसूल करता है उसके बाद receive करने के बाद उनको process करता है यानि कि उनका तज़िया करता है store some memory, store some in memory कुछ को अपनी यादाश्ट के अंदर क्या कर लेता है store कर लेता है ताके future use में काम आसके उसके बाद क्या करता है direct voluntary movements और फिर voluntary movement कराता है यानि कि skeletal muscle को पेगाम भेज़ता है और skeletal muscle voluntary movement करते हैं और यह जो cerebral cortex है it is also responsible for poorly understood process एक अमल है जिसे अभी तक सही समझा नहीं गिया वो अभी तक poorly understood process है और उस poorly understood process का नाम thinking है so thinking को भी यह cerebral cortex control करता है मालुमात को वसूल करता है उनको process करता है कुछ मालुमात को future use के लिए store कर लेता है फिर direct करता है voluntary movements को और thinking को भी control करता है और thinking वो process है जिसे अभी तक सही समझा नहीं गिया the cerebral cortex contain primary sensory areas अभी यह जो cerebral cortex आप पढ़ रहे हो बिटा इसके अंदर क्या मौझूद होते है primary sensory areas मौझूद होते है where signal originating in the sensory organs such as eyes and the ears are received and converted into subjective impressions such as light and sound अब इसका मतलब क्या है कि जो cerebral cortex है क्या बिटा cerebral cortex जो है cerebral से related है cerebral ठीक हो गया cerebral cerebral cortex बाहर का इलाका यह जो बाहर का इलाका है इसमें मौझूद होते है primary sensory areas primary sensory areas के वो areas जो के पेगामात को बाड़ी के मुख्लिफ इसों से लेते हैं पेगामात को बाड़ी के मुख्तलिफ हिस्वों से लेते हैं सेंसरी आरगन से लेते हैं सेंस आरगन से लेते हैं रिसेप्टर से लेते हैं और रिसेप्टर में से वो पेगाम आईज का भी हो सकता है किसका आईज से भी पेगाम हो सकता है बिटा sensory areas मौजूद होते हैं वो इस पेगाम को जो eyes से आ रहा है या air से आ रहा है उसको वसूल करते हैं और वसूल करने के बाद उनको impression में convert कर देते हैं like जो अगर eye से पेगाम आया है तो ये क्या करेंगे उसको impression में convert करेंगे और इस impression को क्या कहेंगे light और ये जो air का पेगाम होगा उसको किसमे करेंगे hearing से मुतलिक उसको convert कर देंगे या sound से मुतलिक उसको convert करेंगे ठीक हो गया तो आपने क्या का ये जो cerebral cortex है बेटा इसमें primary sensory areas मौझूद होते हैं suppose ये primary sensory areas ये भी primary sensory areas है ये मौझूद होते हैं जो के sense organ से आने वाले पेगामाद को वसूल करते हैं, sense organ में eyes भी हो सकती है, ears भी हो सकती है ears का पेगाम आएगा eyes का पेगाम आएगा और जब इनके पास पेगाम मिलेगा, ये उनको subjective impression में तबदील कर देते हैं like जो eyes से पेगाम आया है, ये उसको light में तबदील कर देंगे eyes से जो पेगाम उसको light में तबदील करेंगे और air से जो पेगाम आया है, उसको ये sound में तबदील कर देंगे इसके बाद nearby association areas interpret this information इसके लगवा ये suppose primary sensory areas हैं, ये जो मैंने पहले बनाए, ये primary sensory areas हैं, इनके साथ nearby regions होते हैं इनके साथ nearby regions होते हैं primary sensory areas के साथ secondary sensory areas होते हैं या nearby regions होते हैं, ये region हो गया ये region हो गया, ये हो गया, ये हो गया primary sensory areas के साथ कुछ nearby regions भी होते हैं जो क्या करते हैं, इस जो मालूमात आई हैं, ना sense organ से अगे चलते हैं, this area is also involved in speech and also receive an interpret sensation of the touch from all part of the body. यह जो cerebral cortex है, यह speech जो हमारी बोल चाल होती है, जो अल्ला ने सिर्फ इंसाम को दिये, उसमें भी मतलब काम करता है. यही जो cerebral cortex है, यह जो सरीवरा में है, यही जो cerebral cortex है, यह वो जाखो है, जो के impulses को पेगमात को voluntary muscle के पास भी बेजता है जिसे क्या होता है controlling movement वो voluntary muscle movement करते हैं और यह इलाका movement को control करता है तो यह आप देख रहें इसके मुख्तलिफ काम this is also involved in intelligence, cerebrum intelligence में involved है, reasoning में involved है और judgment में involved है जो हम क्या करते हैं हमारी जानत होती है उसमें यह involved है reasoning बहस और इस दलाल हम करते हैं ठीक है और judgment हम को फैसला करते हैं यह सारे काम कौन करता है, cerebrum करता है अब एक और बात यह आप देख रहें मैटा यह है आपका left cerebral hemisphere, यह क्या है आपका left cerebral hemisphere और यह क्या है आपका right जब diagram हो ना diagram में यह चीज़ क्या होती है, left होती है और यह चीज़ right होती है, तो यह left cerebral hemisphere है और यह right cerebral hemisphere है, अब बताना यह चाहा रहा है हो, कि जो left cerebral hemisphere होता है हमारा, वो हमारे जिसम की right side को control करता है, क्योंकि जो fibers होते हैं, व साइड के फाइबर राइट यह जो राइट साइड है ब्रेन की राइट साइड है उसके फाइबर जेस्म की किस साइड पर चले जाते हैं जेस्म की लेफ्ट साइड पर चले जाते हैं बाडी की लेफ्ट साइड पर चले जाते हैं लेहाजा राइट साइड आफ बाडी को कंट जाते हैं नीचे जब पेगाम जा रहा होता है न तो वो इसका पेगाम जो होता है वो क्रास कर जाता है और बाड़ी की राइट साइड पर चला जाता है और राइट सेरिब्रल है में से फियर कंट्रोल दा लेफ्ट साइड दा बाड़ी नियाजा अला ना करे अगर लेफ्ट साइड पे कोई मसला होता है तो हमारी बाड़ी की राइट साइड मतासर होती है अगर इस लेफ्ट साइड पे प्रेफिस